गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Features of .NET की। सो, पहला फीचर है इसका प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट, जो कि आजकल के लिए, आजकल के ज़माने के हिसाब से बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। सो, ये प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट होता है। अगर आप इसमें कोई भी एप्लीकेशन डेवलप करते हैं तो ये प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट होता है, यानी कि ये किसी एक ऑपरेटिंग सिस्टम पर बेस्ड नहीं होता है कि किसी खास ऑपरेटिंग सिस्टम पर ही चलेगा, दूसरे ऑपरेटिंग सिस्टम पर नहीं चलेगा, ऐसा नहीं होता है। ये इंडिपेंडेंट होता है। लैंग्वेज इंडिपेंडेंट, यानी कि इसमें बहुत सारे लैंग्वेजेस हैं, कोई भी लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं इसको बनाने के लिए, ठीक है। सी शार्प हो, विजुअल बेसिक .NET हो, विजुअल सी प्लस प्लस हो, एस पी .NET हो। ओके, सो इसका जो पूरा प्रोग्राम होगा वो आप किसी भी लैंग्वेज को चूज़ करके बना सकते हैं, ठीक है। रिच डिज़ाइन, रिच डिज़ाइन की अगर बात करें, जैसे कि इंटरफेस अगर आपको तैयार करना हो किसी भी एप्लीकेशन का, यानी कि आप ऐसा आप सिर्फ इंटरफेस की ही नहीं, अगर आप कोई भी, अगर आप इसमें से एप्लीकेशन डेवलप करते हैं तो उसका जो लुक एंड फील होता है काफ़ी रिच होता है। गार्बेज कलेक्शन, गार्बेज कलेक्शन का मतलब ये है कि इसमें आपको मेमोरी को डीएलोकेट करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका नहीं है, बल्कि ये खुद करता है मेमोरी को डीएलोकेट, जिससे कि आपको मेमोरी प्रॉब्लम नहीं होता है, ठीक है। मतलब आपके प्रोग्राम को, आपके सॉफ्टवेयर को कभी भी मेमोरी का शॉर्टेज महसूस नहीं होगा। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है ये। Easy database connectivity, .NET में क्या है कि ईजी डेटाबेस कनेक्टिविटी हम लोगों को मिलती है, यानी कि हम लोग आसानी से इसको डेटाबेस से कनेक्ट कर सकते हैं। हम लोग को यहाँ से सिक्योरिटी मिल जाती है। सिक्योरिटी का मतलब ये है कि आपके कोड की सिक्योरिटी या फिर आप जो परमिशन देते हैं अपने यूज़र को एक्सेस करने के लिए, उसकी सिक्योरिटी की भी यहाँ बात की जा सकती है, ठीक है। तो ये सारे फीचर्स हैं .NET के। आई होप कि आप लोगों को समझ में आया होगा। Thanks for watching.